दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका भी Sukanya Samriddhi का खाता Post Office में है तो आप उस जो है Sukanya Samriddhi खाते का जो है बैलेंस, Mini Statement और डिटेल स्टेटमेंट जो है किस तरह से चेक कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी अपने Post Office के Sukanya Samriddhi Account का जो है सब कुछ चेक करें। Post Office के Sukanya Samriddhi खाते का सब कुछ चेक करने के लिए आपके पास चाहे लैपटॉप हो या फिर फ़ोन हो, इसमें जो भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हो, सबसे पहले आपको ब्राउज़र का सर्च बॉक्स ओपन कर लेना है और सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है Post Office. यानी सबसे पहले आपको सर्च बॉक्स में जो है Post Office टाइप करके इस तरह से जो है खोल लेना है। तो जैसे ही आप ये Post Office लिख के टाइप करोगे, इस तरह से Post Office की जो है ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल के शो हो जाएगी। तो इसमें सबसे पहला जो लिंक दिया हुआ है government of India department of post, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप फर्स्ट वाले लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में पेज थोड़ा सा लोडिंग होगा और इस तरह का नेक्स्ट पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। तो अब इस पेज में आप देख सकते हो मेन्यू मेन्यू है, मेन्यू में कई ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे जो है about us, performance dashboard, mail and stamps, banking and remittance, NPS, insurance, business and e commerce, retail service. तो इसमें कई ऑप्शन हमारे को दिए हुए हैं। तो अगर आपको कोई और भी ऑप्शन के रिगार्डिंग काम हो तो उस पर क्लिक कर सकते हो, परंतु अभी बैलेंस के लिए जो बैंकिंग एंड रेमिटेंस का ऑप्शन है, जहां पर मैंने एरो मार्क किया है, उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे फिर इसमें कई ऑप्शन आ जाएंगे, जैसे net banking, post office, saving scheme, e passbook. तो अभी हमारे को जो है ई पासबुक के ऑप्शन के ऊपर जहाँ मैंने एरो मार्क किया है उसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप ई पासबुक के ऊपर क्लिक करोगे, नेक्स्ट जो है इस तरह का पेज आ जाएगा, इसको आपको ओके कर देना है और एक नेक्स्ट जो है वेबसाइट हमारे सामने जो है खुल के शो हो जाएगी। तो अभी इस तरह का खुल के हमारे सामने पेज शो हो जाएगा। इसमें आप सबसे टॉप में देख सकते हो click here for POSB सेवा ई पासबुक। तो हमारे को जो है बैलेंस Mini Statement check करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करना। जैसे आप क्लिक करोगे इस तरह का ऑप्शन आएगा, इसको ओके कर देना है। जैसे आप इसको ओके करोगे नेक्स्ट पेज हमारे सामने खुल के जो है शो हो जाएगा। तो नेक्स्ट पेज हमारे सामने इस तरह का खुल के शो हो जाएगा। अभी इसमें हमारे को दो ही चीज़ इंटर करनी है, इंटर मोबाइल नंबर और इंटर कैप्चा, यानी जो कैप्चा दिया हुआ कैप्चा डाल देना है और इसमें मोबाइल नंबर हमारे को डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने का मतलब है इसमें कि जो ओटीपी आएगी वो एक वेरिफिकेशन के तौर, तौर पर हमारे को जो, तो आपका जो Post Office में जो मो-, मोबाइल नंबर आपका लिंक है खाते के साथ में, वही मो-, मोबाइल नंबर आप इसमें डा-, डाल दें। तो मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूं और जो कैप्चा दिया हुआ है कैप्चा डाल देता हूं। ये कैप्चा डालने के बाद में आप इसको जो है लॉगिन कर देना है। कई कई बार दोस्तों क्या होता है कि हम जो ये कैप्चा दिया हुआ है यही कैप्चा डाल, डालते हैं, परंतु नेटवर्क इश्यू के कारण हमारे को जो है इनवैलिड कैप्चा शो कर देता है। तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या कर, देखो मैंने कैप्चा सही कैप्चा डाला है, परंतु फिर भी कैप्चा वैलिडेशन फेल्ड। तो आपको जो है जो कैप्चा वाला एरो मार्क है उसके ऊपर क्लिक करना है, दूसरा कैप्चा आ जाएगा, अभी वो दूसरा कैप्चा आपको डाल देना है। तो जो नेटवर्क इश्यू के कारण कई बार प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपको बीच में यहाँ से छोड़ के जो है बैक नहीं हो जाना है कि ओपन नहीं हो रहा है, क्या क्यूरी हो गई क्या नहीं हो गई।
दूसरा कैप्चा आता है वो डाल देना। जैसे ही मैं दूसरा कैप्चा डाल के इसको जो है लॉगिन किया, जो मो-, मोबाइल नंबर मैंने इसमें इंटर किया था उसके ऊपर एक ओटीपी आ जाएगी। तो सिक्स डिजिट की उसके ऊपर जो है ओटीपी आ गई है। जो ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं आपको जो है ओटीपी डाल देना है। ओटीपी आपको करेक्ट ही डालनी है, नहीं तो ओटीपी जो है अगर आप सही नहीं डालोगे तो पेज आगे जो है, आगे का पेज जो है खुलेगा नहीं। तो आप जो है करेक्ट ओटीपी इसमें सिक्स डिजिट की ओटीपी है वो ओटीपी डालें। और ओटीपी डालने के बाद में नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, आप, अ, सॉरी सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, इसको आपको सबमिट कर दे। जैसे ही आप ओटीपी डाल के इसको सबमिट करोगे इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, welcome to post office service, POSB सेवा, POSB e passbook, click here. अभी सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है यहीं पर आती है। यहाँ तक तो पेज सभी खोल लेते हैं, सभी के पास ओपन आ जाता है, परंतु इसके बाद में पेज ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। कभी-कभी पहली बार में जो क्लिक here का ऑप्शन है इसके ऊपर आप पहली बार ही क्लिक करोगे तो पेज जो नेक्स्ट पेज है वो खुल जाएगा, परंतु कई कई बार जो है दो तीन बार चार बार करने पर भी नहीं खुलता है। तो आपको कोशिश करते रहना है, इस क्लिक here के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते रहना। तो देखो मैंने जैसे ही क्लिक किया मेरा जो है दूसरी बार में ये ओपन हो गया। तो अभी नेक्स्ट पेज इस तरह का आ जाएगा। इसमें आपको अकाउंट नंबर यानी Post Office की कोई भी सेविंग स्कीम हो, पीपीएफ हो, Sukanya Samriddhi हो, आपकी आरडी हो, एफडी हो, एनएससी हो, केवीपी हो, उसका आपको जो आपके पास पासबुक होगी उसमें आपका अकाउंट नंबर होगा, तो आपको अकाउंट नंबर वाले ऑप्शन में अकाउंट नंबर, जो उसमें रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो डाल देना है, और इंटर जो कैप्चा वाले में जो कैप्चा दिया हुआ है ये सब चीज़ें हमारे को डाल के और इसको जो है कंटिन्यू कर देना है। यानी Post Office की किसी भी सेविंग स्कीम का आप जो है आसानी से इससे Mini Statement Balance जो है सब कुछ आसानी से चेक कर सकते हो। पहले थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज था, अभी फॉर्मेट थोड़ा सा अलग हो गया है। पहले हमारे को जो है स्कीम सेलेक्ट करनी पड़ती थी, अभी स्कीम सेलेक्ट करने वाला जो है ऑप्शन हटा दिया गया है। इसीलिए मैं ये नया वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि हमारे को जो है स्कीम का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है, कौन सी स्कीम सेलेक्ट करें। तो अभी जो स्कीम का जो ऑप्शन था वो हटा दिया है। तो मैंने पूरी की पूरी चीज़ account number, registered mobile number और जो कैप्चा डाल के इसको जो है पूरा मैंने फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद में इसमें जो कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इसको कंटिन्यू कर देना है। तो जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे, जो आपने मोबाइल नंबर डाला था उसके ऊपर फिर एक बार ओटीपी आएगी, तो वो ओटीपी वो वो भी ओटीपी जो है सिक्स डिजिट की ओटीपी आएगी। तो वो ओटीपी आपको जो है ओटीपी इनबॉक्स में फिलअप कर देनी है। किसी कारणवश या नेटवर्क इश्यू के कारण अगर ओटीपी नहीं आती है तो नीचे रीसेंड ओटीपी का ऑप्शन दिया हुआ है, उसके ऊपर आप क्लिक करके ओटीपी आप जो है फिर से भी जनरेट कर सकते हो। यानी पहली बार हो सकता है कि कहीं कहीं ने, नेटवर्क इश्यू के कारण ओटीपी नहीं पहुंच पाती है, तो दोबारा भी कर सकते हो। ओटीपी डालने के बाद जैसे ही वेरीफाई किया, देखो इस तरह का पेज आ जाएगा आपको।
तो welcome, यहाँ पर जिसका भी अकाउंट होगा उसका नाम, scheme type, scheme description, Sukanya Samriddhi Yojana. अभी स्कीम कोड एस एस है, ये स्कीम का कोड है। अभी आप इसके द्वारा जो है बैलेंस इंक्वायरी के ऑप्शन पर क्लिक करके बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। Mini Statement के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आप इस आपके अकाउंट का जो है लास्ट टेन जो ट्रांजैक्शन हुए हैं दस, उनका जो है Mini Statement भी चेक कर सकते हो। और डिटेल स्टेटमेंट इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी जो है उसमें आपका अकाउंट नंबर, आपकी कस्टमर आईडी सब कुछ शो कर देगा। तो सबसे पहले मैं बैलेंस के ऊपर जैसे ही क्लिक किया, क्लिक करते ही आप देख सकते हो अमाउंट में मेरा एट परसेंट जो अभी अमाउंट है वो, और अकाउंट आईडी जो अकाउंट का जो है कस्टमर आईडी है वो जो है आपको शो कर देगा। तो सबसे पहले आप जो है बैलेंस इस तरह से इंक्वायरी करो और दूसरा आप जो है इसमें ऊपर जो गो बैक का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करके और जो है Mini Statement, तो इस तरह से आपका Mini Statement भी शो कर देगा। इसमें आपको account ID, transaction date, amount, transaction type और डिस्क्रिप्शन यानी पूरा का पूरा आपको शो कर देगा। तो आप इसको जो ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है इसको में क्लिक करके आप जो है इसको डाउनलोड भी करके फ्यूचर के लिए भी रख सकते हो। परंतु यहाँ पर जो है आपको दस जो है Mini Statement में दस ट्रांजेक्शन शो कर देगा। अभी आप जो है पीछे बैक होके और डिटेल स्टेटमेंट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और अपने अकाउंट का जो है स्टेटमेंट में आपका जो है आपका जिसके नाम से अकाउंट है उसका नाम आएगा, इसके बाद में उसका कोड आएगा, आईएफएससी कोड आएगा, I F M I C R code आएगा, ये पूरा का पूरा भी आप जो है देख सकते हो। तो डिटेल स्टेटमेंट के ऊपर जैसे ही क्लिक करूँगा देख सकते हो अकाउंट डिटेल में account number, account type, scheme code, scheme description, IFSC code, transaction period, registered mobile number, nominee अगर आपका होगा तो नॉमिनी भी आपको यहाँ पर शो कर देगा, कस्टमर आईडी आपका जो अकाउंट की इसकी जो कस्टमर आईडी है वो भी शो कर देगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है आसानी से Post Office की चाहे कोई भी सेविंग स्कीम हो आसानी से इस तरह से चेक कर सकते हो। फिर भी आपको किसी प्रकार की कोई क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, Comment Box Me ज़रूर लिखे, मैं जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूँगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद, thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.